कंझावला मामले को लेकर के aamaadmiparty के कार्यकर्ताओं ने दिल्ली के LG वीके सक्सेना के घर के बाहर में प्रदर्शन किया। पार्टी के कार्यकर्ताओं ने दिल्ली पुलिस की कार्यशैली को लेकर के सवाल उठाए और पुलिस के खिलाफ जम करके नारेबाजी की है। उन्होंने कंझावला इलाके में एक्सीडेंट और मौत को लेकर के पुलिस से सवाल किया कि क्या दिल्ली पुलिस का ये घटना सिर्फ उन्हें एक हादसा नजर आ रहा है। तो वहीं aamaadmiparty के कार्यकर्ताओं ने दिल्ली पुलिस पर आरोपियों को बचाने का भी आरोप लगाया। तो इन दो तस्वीरों के जरिए हम आपको ये समझाने और बताने की कोशिश की किस तरह से दिल्ली में लोगों के अंदर में आक्रोश है और ये aamaadmiparty के समर्थक हैं, कार्यकर्ता हैं जो आज LG के घर के बाहर में पहुंचे थे। उन्होंने दिल्ली पुलिस से तमाम सवाल किए हैं। LG से सवाल किया कि दिल्ली पुलिस की ये कैसी कार्यशैली है कि इतनी दर्दनाक घटना हो गई, इसे सिर्फ एक हादसा बताया जा रहा है और हादसे के नजरिए से इसकी जांच की जा रही है, जबकि इसके पीछे कहीं ना कहीं कोई साजिश नजर आ रही है। जिस तरह से परिजनों ने भी आरोप लगाया, उन्होंने कहा है कि निर्भया जैसी घटना हो सकता है कि मेरी बच्ची के साथ भी यहां पर हुई है। तो ये तमाम आरोप लगाते हुए दो तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। जब LG के घर के बाहर में aamaadmiparty के जो समर्थक हैं, कार्यकर्ता है, वो पहुंचे, उन्होंने जम करके कंझावला मामले को लेकर के नाराजगी जाहिर की है, रोष जाहिर किया है। कहा है कि दिल्ली पुलिस की कार्यशैली सवालों के घेरे में है, क्योंकि इतनी दर्दनाक घटना को सिर्फ और सिर्फ एक हादसा बता करके जांच को टालने की कोशिश कर रही है और पांच आरोपियों को बचाने की कोशिश की जा रही है। जिसके बाद पुलिस ने अभी कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने पांचों आरोपियों को गिरफ्तार करने के साथ तीन दिन की कस्टडी मिली है, इसकी जानकारी दी और कहा कि हम एक मेडिकल बोर्ड बना रहे हैं जिसकी रिपोर्ट के आधार पर आगे की जांच की जाएगी। लेकिन इन सब के बीच में लगातार दिल्ली में लोगों के अंदर में गुस्सा है। जिस तरह से इकतीस और एक के दरमियान जो रात थी उसमें इतना बड़ा एक दर्दनाक हादसा हो गया और उसी को लेकर के रोष जाहिर करते हुए aamaadmiparty के कार्यकर्ता LG के घर के बाहर प्रदर्शन करते हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी LG वीके सक्सेना से फोन पर बातचीत की है। उन्होंने इसकी पूरी जानकारी दी और पुलिस की कार्यशैली को लेकर के भी उन्होंने उसको लेकर के बातचीत की है और कहा कि इंसाफ उस बच्ची को मिलना चाहिए, हमारी बहन को मिलना चाहिए जिसके साथ इतनी दर्दनाक घटना हुई है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी है। पांच आरोपियों को जो उस दिन कार में सवार थे, जिन्होंने पहले तो उस स्कूटी को टक्कर मारी और उसके बाद तकरीबन चार किलोमीटर तक, चार किलोमीटर तक उस लड़की को घसीटते हुए लेकर के चले गए हैं। जब तक उस लड़की की मौत नहीं हो गई है तब तक उसे घसीटा गया है। सीसीटीवी कैमरे से भी हम आपको लगातार वो जो तस्वीरें आई हैं सामने वो हम दिखाए हैं और आपको बता दें, ये देखिए ये तस्वीरें और ये आरोपी, मुख्य आरोपी जो है, और वो देखिए बीच में जो दूसरी आपको तस्वीर दिख रही है वो वो गाड़ी है, और जो आपको एरो दिख रहा है वहां पर वो लड़की फंसी हुई है। चार किलोमीटर तक उसे घसीटते हुए ले गए। तीसरी तस्वीर उस मासूम की है, उस लड़की की है जिसने उस रात अपनी जिंदगी को खो दिया सिर्फ इस पांच आरोपियों की वजह से, जिन्होंने पहले स्कूटी को जबरदस्त टक्कर मारी, उसके बाद चार किलोमीटर तक घसीटते हुए ले गए। और वो तो तो इसी के हम आपको बता दें, और वो हम आरोपी की तस्वीर भी आपके साथ साझा कर रहे हैं। ये वो चार पांच आरोपी हैं जिन्हें फिलहाल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और तीन दिन की कस्टडी में। अब सवालों के जवाब इनसे लिए जाएंगे कि आखिरकार उस रात हुआ क्या था, उसके बाद पूरे मामले की जांच की जाएगी। लेकिन इन सब के बीच में परिजन आरोप लगा रहे हैं, गंभीर आरोप लगा रहे हैं कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि उस रात उनकी बच्ची के साथ निर्भया जैसी घटना हुई है। लेकिन फिलहाल पुलिस इसे दबाने की कोशिश में और इन आरोपियों को बचाने की कोशिश में जुटी हुई है। लेकिन जैसे ही दबाव पड़ा, पुलिस ने अपनी कार्यशैली को, उनका जो लाइन ऑफ इन्वेस्टिगेशन है उसे आगे बढ़ाया, उसमें तेजी दिखाई और उसके बाद पांच आरोपियों की गिरफ्तारी की गई है। तो वहीं ये तीसरी तस्वीर आप देख रही है उस गाड़ी की है। एक तरफ आपको गाड़ी चलती हुई दिख रही है और उसके नीचे में वो लड़की फंसी हुई है और ये बहुत आगे तक इसको लेकर के गए, घसीटते हुए लेकर के गए। ये तीसरी तस्वीर हम आपको उसी गाड़ी को, क्योंकि इसे भी पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया है और पुलिस लगातार जांच पड़ताल में जुटी हुई है। ये पांच आरोपी भी आपको हम पहली तस्वीर में दिखा रहे हैं। यही वो पांच आरोपी हैं जिन्होंने उस दिन इस दर्दनाक घटना को अंजाम दिया और अब इंसाफ की मांग की जा रही है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी LG वीके सक्सेना से बातचीत की, उन्होंने इंसाफ की मांग की कि उनकी बहन के साथ इतनी दर्दनाक घटना हुई है, इंसाफ मिलना चाहिए, परिजनों को इंसाफ मिलना चाहिए। तो वहीं दिल्ली के लोग, aamaadmiparty के कार्यकर्ता, समर्थक नाराजगी जाहिर करते हुए आज LG के घर के बाहर में पहुंचे और उनके तरफ से लगातार विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि दिल्ली पुलिस की कार्यशैली जो है वो सही नहीं है, उनका लाइन ऑफ इन्वेस्टिगेशन सही नहीं है, क्योंकि इतने दर्दनाक घटना को, इतने दर्दनाक हादसे को वो महज एक हादसा बता करके जांच कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही दिल्ली की पुलिस के ऊपर दबाव पड़ा है, उसके बाद से तेजी आई है जांच में और उसके बाद इन पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। उस गाड़ी को भी कस्टडी में ले लिया गया है जिससे ये एक्सीडेंट हुआ है, जिसके नीचे वो लड़की फंसी हुई थी।
आपको बता दें, ये लड़की जब निकली तो उसने अपने घर पर 9 बजे फोन किया कि मैं घर आ रही हूं और जब दस, दस बजे परिजनों की तरफ से फोन किया गया तो इसने फोन नहीं उठाया और सुबह 8 बजे जाकर के पुलिस ने परिजनों को बताया इस पूरी घटना के बारे में। तो कंझावला इलाके की ये घटना, जहां पर युवती की मौत का ये पूरा मामला, एक दर्दनाक मौत उस रात इस युवती को मिली। और आपको बता दें, कई किलोमीटर तक इसे घसीटते हुए ये गाड़ी लेकर के चली गई। ये पांच आरोपी, ये पांच आरोपी जो है, पहले तो उन्होंने गाड़ी को जबरदस्त टक्कर मारी और उसके बाद घसीटते हुए ले गए जब तक उस लड़की की मौत नहीं हो गई।